नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारतीय डिफेंस सेक्टर को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बड़ी खुशखबरी सामने निकल करके आई है और इस खुशखबरी का प्रूफ है इस वीडियो की सबसे पहली तस्वीर, जिसको आप सबने ध्यान से देख भी लिया होगा। तो आज के दिन भारतीय वैज्ञानिकों ने एक बड़ा कमाल करके इस दिन को एक ऐतिहासिक दिन बना दिया है, क्योंकि आप सबको पता है कि भारत पहले ही हमारा जो Swift टेस्टबेड है उसको बना करके उसके जो ग्राउंड ट्रायल्स यानी कि जो टैक्सी ट्रायल्स होते हैं उनको कंप्लीट कर चुका था। उसके बाद भारत ने इसके थर्ड टेस्ट बेड के ऊपर काम शुरू कर दिया था। तो आज इसी टेस्ट बेड ने अपनी मेडन फ्लाइट को कंप्लीट कर लिया है, यानी कि आप मान करके चल सकते हैं कि भारत ने ओरा की तरफ अपना जो पहला स्टेप है उसे मजबूती के साथ बढ़ा लिया है। और साथ ही साथ इससे रिलेटेड जो प्रूफ है तो उसे भी आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जहां पर एएनआई का ट्विटर हैंडल है। इन्होंने बताया है कि भारत के जो वैज्ञानिक है तो उन्होंने एरोनॉटिकल टेस्टिंग रेंज चित्रदुर्गा में इसकी जो फर्स्ट फ्लाइट है उसे कंडक्ट किया है। और साथ ही साथ अब आप इस पूरे सिस्टम की जो इमेज है उसे भी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। तो ये जो फ्लाइट ट्रायल्स है इनमें भारत ने अपने जो स्वदेशी फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम है उनका इस्तेमाल किया। साथ ही साथ यहाँ पर जो एवियोनिक्स और जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं वे भी स्वदेशी थे, यानी कि आप मान करके चल सकते हैं कि भारत का जो फुल साइज़ का घातक Ucav होगा उसमें 80% से लेकर के 90% के आसपास आप सबको जो स्वदेशी कंपोनेंट्स हैं वे देखने को मिलेंगे। और इसका सबसे बड़ा कारण ये होगा कि एक ड्रोन या फिर एयरक्राफ्ट को बनाने के लिए मेनली जो चार कंपोनेंट्स होते हैं वे इसमें भारतीय होंगे। जैसे कि सबसे पहले तो इस ड्रोन को भारतीय वैज्ञानिकों के द्वारा डिज़ाइन किया गया है, जहां पर इसके सारी डिज़ाइनिंग का काम भारत में ही हुआ है। इसके बाद इसमें जिस इंजन का यूज़ किया जाएगा तो वो हमारे कावेरी इंजन के ऊपर बेस्ड होगा, जो कि बेसिकली उसका एक ड्राई वेरिएंट होगा, जो कि लगभग 48 से लेकर के 52 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करने में सक्षम होगा। और इस इंजन की टेस्टिंग के लिए भारत ने पहले से ही इस इंजन को रूस में भी भेज दिया है, जहां पर इसके जो टेस्ट है उनको कंडक्ट किया जाएगा। और बाद में इस इंजन का इस्तेमाल हमारा जो फुल साइज़ का घातक Ucav होगा उसके अंदर किया जाएगा। इसके बाद अगर आप इसके वेपन पैकेज की बात करते हैं तो इसमें जो सारे वेपन्स हैं वे भारतीय जाने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पर सबसे खास बात तो ये है कि DRDO इसको एक टोटल 15 टन का सिस्टम बनाएगी, जिसमें ये लगभग 2 टन तक के जो वेपन्स हैं उनको कैरी करने में सक्षम होगा। और इसमें सबसे ज़्यादा खास बात ये होगी कि DRDO एक पहले से ही मैन पैड के ऊपर बेस्ड एक एयर टू एयर मिसाइल को बनाएगी, जिसका इस्तेमाल हमारे हेलीकॉप्टर और साथ में ये जो ओरा सिस्टम होंगे इनके अंदर किया जाएगा। और अगर आप इसमें स्वदेशी कंपोनेंट्स की मात्रा की बात करते हैं तो आप सबको इसमें 90% के आसपास या फिर उससे ज़्यादा जो स्वदेशी कंपोनेंट्स हैं उनकी संख्या देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल अगर आप पूरी दुनिया में इस तरह के सिस्टम की बात करते हैं तो अकेला रशिया ही ऐसा देश है जिसने जो फुल साइज़ का प्रोटोटाइप है उसको तैयार करके उसको टेस्ट भी कर लिया है। यहाँ तक कि रशिया ने तो अपने उस ड्रोन सिस्टम में जो टू डी नोजल्स है उनको भी इंटीग्रेट कर दिया है, जिससे कि अगर आप उसके I R signature को देखते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा कम होगा, साथ ही साथ उसकी जो स्टेल्थ है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो सकेगी। इसके बाद भारत का जो ये प्रोग्राम है यही पूरी दुनिया में इतना ज़्यादा एक्टिव है, जिसने पिछले साल अक्टूबर में अपने जो टैक्सी ट्रायल्स है उनको पूरा किया था और अब आठ से लेकर के केवल नौ महीनों के अंदर इसने अपनी फर्स्ट फ्लाइट को भी कंप्लीट कर लिया है। तो इसके बाद अब आप मान करके चल सकते हैं कि भारत जल्द ही इसका जो पहला प्रोटोटाइप होगा जो कि फुल साइज़ का होगा उसके ऊपर काम शुरू कर देगा और 2024 तक हमारा जो कावेरी इंजन है वो भी तैयार हो जाएगा और इसकी टाइमलाइन भी उसी के आसपास है, जहां पर 2024 से लेकर के 25 तक इसको अपनी फर्स्ट फ्लाइट को कंडक्ट करना है। तो ऐसे में भारत के पास यहाँ पर चांस है कि हम अमेरिका, यूरोप और साथ में जो चाइनीज सिस्टम है तो उनको इस रेस में पछाड़ करके यहाँ पर जो सेकंड रैंक है उसको हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप रशियन प्रोग्राम को भी देखते हैं तो वॉर के कारण उसमें भी कई तरह के जो डिले हैं वे देखने को मिले हैं, जिसके कारण भारत के पास अपॉर्चुनिटी है कि हम इस रेस में अपनी जो पहली रैंक है उसको भी होल्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस सबको लेकर के आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको भविष्य में भी ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।